Hello dear student, आपका स्वागत करता हूँ एक बार फिर से एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Meritorious School की जो सिक्स काउंसलिंग है उसके बारे में, और जो Meritorious School में स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनकी जो माइग्रेशन है उसका जो प्रोसेस है वो कब होगा। तो काफ़ी सारे आपके कमेंट्स आ रहे हैं, क्यूरीज आ रही हैं कि जो सिक्स काउंसलिंग है वो कब होगी, क्योंकि वन वीक हो चुका है या जो फिफ्थ काउंसलिंग ख़त्म हुए, तो अभी नेक्स्ट क्या अपडेट है उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे माइग्रेशन के बारे में। तो देखिए, जो माइग्रेशन का प्रोसेस होता है वो एडमिशन के लगभग दो मंथ बाद शुरू हो जाता है, क्योंकि जब सारी काउंसलिंग का प्रोसेस ख़त्म हो जाता है तो सभी स्कूल्स की तरफ से जितने भी Meritorious School होते हैं उनकी तरफ से जो वैकेंट सीट्स होती हैं या जो स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं वो सीट छोड़ देते हैं, तो जो स्टूडेंट्स स्कूल को छोड़ देते हैं और जो स्टूडेंट Meritorious में एडमिशन तो ले लेते हैं बट वहाँ पे जाते नहीं, उनका नाम भी वहाँ पे शो होता रहता है, और जब तक वो अपना नाम नहीं कटवाते हैं तो उनकी जो वैकेंट सीट है वो चंडीगढ़ में नहीं भेजी जाती है। तो कुछ मुझे भी कमेंट्स आते हैं या क्यूरीज आती हैं, कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं कि हमने Meritorious School छोड़ दिया है, अब हम School of Eminence में जाना चाहते हैं, बट Meritorious में अभी भी नाम हमारा शो हो रहा है। तो देखिए, जब तक आप वहाँ से नाम कटवाते नहीं हैं वहाँ वो नाम शो हो जाए होता रहेगा। इसके अलावा स्कूल की तरफ से जब सारी चीज़ें जो डिपार्टमेंट को यानी कि चंडीगढ़ में हेड ऑफिस में भेज दी जाएंगी, उसके बाद जो माइग्रेशन के लिए पोर्टल जो है वो ओपन होगा। तो उसके बाद जो वैकेंट सीट्स होंगी वो आ, स्कूल की तरफ से Meritorious School में ही ये जो नोटिफिकेशन होगा ये स्कूल की आ, आ, स्कूल की तरफ से ही आप सभी को बता दिया जाएगा कि जो माइग्रेशन का प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है और आप इसमें अप्लाई कर दीजिए। अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूँ तो लास्ट ईयर भी काफ़ी सारे जो स्टूडेंट ऐसे थे जो दूर काफ़ी दूर जो जिनको Meritorious School मिला था, जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट बठिंडा में था, उसको गुरदासपुर स्टेशन मिला था, तो वो गुरदासपुर से माइग्रेट होके अपने नियर बठिंडा में चला गया या फिर उसके पास जो भी स्कूल था वहाँ पे वो चला गया है। तो इस तरह से जो भी स्टूडेंट हैं वो माइग्रेशन के द्वारा अपने नज़दीक के जो स्कूल्स हैं वहाँ पे जा सकते हैं। अभी मैं बात करूँगा सिक्स काउंसलिंग के बारे में। तो यहाँ पे देखिए, अभी सिक्स काउंसलिंग होगी या नहीं होगी इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जो एडमिशन की डेट थी वो इकतीस जुलाई थी। तो इकतीस जुलाई के बाद अगर डिपार्टमेंट की तरफ से इसकी डेट को एक्सटेंड किया जाएगा, एडमिशन की डेट को, तो हो सकता है कि मे बी Meritorious School की जो काउंसलिंग है वो करवा ली जाए, या फिर जो Meritorious School का सिस्टम है वो अलग हो सकता है अदर स्कूल की से। तो अभी ये कहना अभी कुछ अपडेट या कह लीजिए कि कोई भी अपडेट नहीं है कि सिक्स काउंसलिंग होगी या नहीं होगी। तो इसलिए बेटर यही है कि आप किसी ना किसी स्कूल में ज़रूर एडमिशन ले लीजिए, और अगर आपने किसी स्कूल में एडमिशन ली है तो उसके अकॉर्डिंग ही आप अपनी जो स्टडी है वो ज़रूर कर लें। और उसके बाद जो भी अपडेट आएगी, अगर काउंसलिंग होती है या काउंसलिंग आएगी तो मैं आपके साथ जो वीडियो है वो शेयर कर दूंगा कि आपकी सिक्स काउंसलिंग होगी। और अगर मेरी तरफ से कोई अपडेट नहीं आती है तो it means अभी कोई काउंसलिंग नहीं होने वाली है। तो अभी डिपार्टमेंट की तरफ से ही डिसाइड किया जाएगा कि क्या सिक्स काउंसलिंग को करवाया जाना है या नहीं करवाया जाना है, बट इसके बारे में अभी भी कोई भी अपडेट नहीं है। बट यहाँ पे बता दूँ कि जो वैकेंट सीट्स हैं वो अभी भी अवेलेबल हैं, तो यानी कि जो भी Meritorious School है वहाँ पर अभी भी सीटें जो हैं वो खाली हैं। तो हो सकता है काउंसलिंग करवा भी सकते हैं, नहीं भी करवा सकते हैं। तो ये डिपार्टमेंट की तरफ से ही फाइनल डिसीज़न जो है वो लिया जाएगा। तो मैं तो कोशिश करूँगा कि जैसे ही मुझे कोई अपडेट आएगी या जो अपडेट मुझे मिलेगी तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूँ, क्योंकि काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो सिक्स काउंसलिंग की वेट कर रहे हैं और अगर सिक्स काउंसलिंग होगी तो मेरिट जो है वो डाउन जा सकती है और बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनको चांस मिल सकता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको सिक्स फिफ्थ काउंसलिंग का पता नहीं चला या उनकी तरफ से मिस हो गई फिफ्थ काउंसलिंग, या उनको पहली काउंसलिंग के बारे में पता था बट फिफ्थ काउंसलिंग के बारे में पता नहीं चला या वो नहीं जा पाए। तो ये भी रीज़न था, वो स्टूडेंट जो है वो निराश हो चुके हैं कि आ, उनके पास मौका था जाने के लिए बट वो नहीं जा पाए हैं। तो उनके पास अब एक ही चॉइस है कि सिक्स काउंसलिंग हो और उनकी जो एडमिशन है वो हो जाए। तो मैं कोशिश करूँगा जो भी मुझे अपडेट मिले या मुझे अपडेट पता चले तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ। तो आ, जो भी अपडेट आएगी आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। तो फिलहाल अभी आज की इस वीडियो में यही अपडेट है। जल्दी मिलूँगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।